Hi Friends, मैं हूँ Nisha and welcome back to Nisha's Passion Friends, already Summer Season तो आ चुका है और Summer Season में अपने आपको कैसे maintain करना है कैसे healthy रहना है, कैसे skin care करना है आज किस वीडियो में हम लोग discuss करेंगे Actually, मैं Summer में कैसे self care करती हूँ आज मैं आप लोगों के साथ share करूँगी तो चलिए आज किस वीडियो को start करते है Summer Season में अपने आपको healthy रखने के लिए जो सबसे पहला step है, वो है अपने आपको hydrated रखना So, सुबह उठते ही पानी पीने का आदत डाल लीजिए और दिन भर पानी पीते रहिए हो सके तो खुद के लिए एक अलग बॉटल रखिए क्योंकि इस season में हमें मिनिमम दिन में 2-3 लिटर पानी पीना है तो अगर हम एक अलग बॉटल रखेंगे तो हमें पता चलेगा कि हम दिन में कितना पानी पीते है So, hydration maintain करने के लिए साथ में आप coconut water पी सकते है coconut water बहुत जादा healthy होता है या फिर आप fruit juice ले सकते है इस time पे मुझे watermelon juice बहुत अच्छा लगता है Next है healthy diet Hydration maintain करने के साथ साथ हमें healthy diet भी follow करना चाहिए इस time पे बहुत सारे fruits हमें खाना चाहिए market में different types के fruits अब लेवल है जो भी fruits आपको पसंद है आप उन fruits को diet में add कर सकते है fruits के साथ साथ बहुत सारे healthy vegetables भी हमें खाना चाहिए आप ना इस time पे watermelon and cucumber add कर सकते है diet में and homemade food जरूर खाईए बहार से order क्या हुआ खाना होसके तो avoid कीजिए and घर में ही हलका सा कम तेल में खाना बनाईए and खाईए reach food avoid कीजिए next है skincare and skincare का पहला step है face wash गर्मियों में अपने आपको fresh रखने के लिए आप बार बार normal पानी से mood हो सकते हैं या फिर face को cleanse करने के लिए कोई भी gentle cleanser यूज़ कर सकते हैं so आज कल मैं face को cleanse करने के लिए यूज़ कर रही हूँ mama art का beetroot gentle face wash ये एक बहुती mild face wash है बहुती अच्छा face wash है इस face wash को यूज़ करने के बाद ना skin बिल्कुल hydrated रहता है so आप भी इस face wash को try कर सकते हैं summers में sun tanning का एक बहुत बरा problem देखा जाता है so body tan को remove करने के लिए बेसन ले लिया है साथ में मैं यहाँ पर add करूँगी half teaspoon turmeric powder तो यहाँ पर मैं डालूँगी अभी 1 teaspoon curd and इसमें मैं आड करूँगी lastly 1 teaspoon tomato puree तो इन चारों चीजों को अच्छे तरीके से mix करके इस pack को बनाया जाता है आप इसको tan remove करने के लिए easily use कर सकते है बेसन dead skin cells को remove करने में help करता है healthy में होती है skin lightening anti-inflammatory and antiseptic properties curd, dark spots and pigmentation को reduce करने में help करता है and tomato में होता है natural bleaching agent जो की sun tan को remove करने में help करता है so इस pack को बना के आप tanned area में apply कर सकते है and बहुत ज़्यादा dry नहीं करना है थोड़े दिर के लिए रखना है and directly पानी से धो नहीं देना है इसको ना हलके हातों से rub करते हुए scrub की तरह use करना है scrub करने से ना skin में जो dead skin cells है वो सारे remove हो जाएगी and skin में एक अलग ही glow दिखने को मिलेगी face के लिए मैं use करती हूँ mama art का upton face mask इसमें है turmeric, saffron and apricot oil ये basically एक skin brightening face mask है so मैं full face में apply करती हूँ थोड़े दिर के लिए छोड़ देती हूँ and बहुत जादा dry होने नहीं देती हूँ हलका गीला रहते ही मैं इसमें पानी आड़ करके हलके हाथों से rub करती हूँ मैं उसके बाद wash कर लेती हूँ summer season में everyday body wash यूज़ करना तो mandatory है body को clean करने के लिए मैं इस तरह का loofa यूज़ करती हूँ लेकिन पैर को clean करने के लिए मैं इस तरह का organic loofa यूज़ करती हूँ क्योंकि इस से पैर बहुत अच्छे तरीके से clean होते है summer season में सिर्फ body wash यूज़ करना काफी नहीं होता है कभी कभी scrub करने की भी जरुरत परती है so मैं ना homemade body scrub यूज़ करती हूँ आप ना इस body scrub को try कर सकते है इस body scrub को बनाने के लिए हमें चाहिए sugar तो मैं यहाँ पर one teaspoon sugar ले रही हूँ half teaspoon coffee ले रही हूँ one teaspoon coconut oil and lastly मैं इस में डालूँगी one teaspoon honey तो इन चारों चीज़ों को अच्छे तरह के से mix कर लेना है आप चाहे तो sugar को grind भी कर सकते है so यह जो scrub बनके तयार है ना इस scrub को आप full body में apply कर सकते है full legs में, hands में apply कर सकते है बहुत ही अच्छी तरह के से dead skin cells remove कर देती है मार्त का rose face toner बहुत अच्छा toner है everyday face wash करने के बाद toner यूज़ करना चाहिए so मैंने full face में apply कर लिया है and अभी मैं यूज़ कर रही हूँ biotic का bio dandelion youth serum जो की बहुत ही अच्छा serum है मैं इस serum को rose यूज़ करती हूँ बहुत बहुत अच्छा है बहुत दिनों से यूज़ कर रही हूँ full face में neck मैंने इसको apply कर लिया है and इसको अच्छे तरीके से blend करना है हलके हाथों से massage करती हूए serum यूज़ करने के बाद अभी मैं यूज़ कर रही हूँ biotic का morning nectar moisturizer चाहे जो भी season हो cleansing, toning, moisturizing everyday करना ही चाहिए moisturizer apply करने के बाद अभी मैं use करूँगी एक lip balm, lip को भी moisturizer करना ज़रूरी है बहुत लोग मुझे पूसते हैं कि summer season में क्या moisturizer apply करना चाहिए so my answer is yes of course use करना चाहिए moisturizer and face के साथ साथ ना body को भी moisturizer करना चाहिए मैं अभी use कर रहे हूँ santour का body lotion मैंने recently इस body lotion के use करना start किया है and बहुत ही अच्छा body lotion है specially summer season के लिए बिल्कुल perfect है मैंना everyday body lotion यूज़ करती हूँ चाहे summer season हो या फिर winter and इस body lotion मेंना sandalwood है so इसका fragrance ना बहुत ही अच्छा है and ये body lotion UV rays से भी protection देता है अभी एक चीज़ बाकी रह गया है summer season हो और sunscreen ना हो ऐसा तो होई नहीं सकता so अभी मैं apply करने वाली हूँ mamart का vitamin C daily glow sunscreen sunscreen everyday apply करना चाहे चाहे बहार निकले या फिर ना निकले so अभी मैं sunscreen apply कर रही हूँ मैं विंटर में भी sunscreen apply करती हूँ आप लोगों को भी suggest करूँगी कि summer हो चाहे winter हो sunscreen apply करना mandatory है specially day time पे तो अभी मैं apply कर रही हूँ हाँ blend होने में थोड़ा time लगता है बट ये sunscreen ना बहुत ही अच्छा है blend होने के बाद ना कोई white cast नहीं रहता है और बिलकुल smooth हो जाता है सो देखिए मैंने मेरे face अब देख सकते है मैंने sunscreen apply कर लिया है and my skincare routine is complete and now it's time for hair care hair care के लिए मैं summer season में बहुत कुछ नहीं करती हूँ सिर्फ shampoo करती हूँ थोड़ा सा conditioner लगा लीती हूँ लेकिन मैं hair well apply नहीं करती हूँ तो मैंने shampoo कर लिया है shampoo करने के बाद अच्छे तरीके से hair wash कर लेती हूँ conditioner भी apply कर लेती हूँ and उसके बालों को सुखाने के लिए मैं everyday hair wear यूज नहीं करती हूँ इस तरह से बालों को सुखाने के लिए मैं microfiber का towel use करती हूँ and थोड़े दिर छोड़ देती हूँ microfiber का towel easily पानी सोख कर लेता है तो बाल जल्दी से सूख जाता है और कभी कभी जब जल्दी होता है तब तो hair dry use कर लेती हूँ बट everyday नहीं करती हूँ बालों को ज़्यादा सूखने से पहले मैं क्या कर लेती हूँ एक liven का hair serum है इसको use कर लेती हूँ ये बहुत useful serum है मैं इसको बहुत बहुत सालों से use कर रही हूँ and जब मैं hair dry use करती हूँ उससे पहले भी इस serum को apply कर लेती हूँ और उसके बाद ही hair dry use करती हूँ hair dry use नहीं भी करूँ तब भी मैं everyday बालों को वोश करने के बाद धोर असा सरम लगा लेती हूं इससे ना बाल सिल्की रहते हैं बहुत ही यूसफुल सरम है आप भी ट्राइ कर सकते हैं समर्स में अपने आपको प्रोटेक्टर रखने के लिए अम्रेला बहुत यूसफुल होता है जब भी आप बाहर जाएंगे ना साथ में एक अम्रेला जरूर करी कीजिए ये देखिए मेरे पास है इस अम्रेला ब्रैंड का ये अम्रेला ये एक बहुत ही यूसफुल अम्रेला के लिए जस्ट इस बटन को प्रेस करना है, इसको प्रेस करते ही अम्रेला ओपन हो जाता है, ये देखिए, तो देखिए अम्रेला ओपन हो चुका है, और मैं आपको बता दू, ये ना बहुत ही ब्रॉड अम्रेला है, ये fold होके छोटा हो जाता है, इसका मतलब यह नहीं कि umbrella छोटा है, umbrella बहुत broad है, लेकिन fold होके बहुत छोटा हो जाता है, इसलिए carry करना बहुत जादा easy हो जाता है, इसको बंद करना भी बहुत जादा easy है, इस red button को press करते ही umbrella बंद हो जाता है और बंध होने के बाद इसको इस तरह से लाके attach करना होता है बहुत simple and easy है और देखिए transparent handle होने के वज़े से अंदर का जो mechanism है वो भी पता चलता है ये एक lightweight umbrella है बट sturdy है मेरे लिए ये umbrella बहुत useful है अगर आप चाहे तो आप इसको purchase कर सकते हैं description में link डाल दूगी गर्मियो में खुद को थोड़ा सा relief देने के लिए आप इस तरह का एक mini fan purchase कर सकते हैं आजकाल market में different types के different brands के mini fans available है लेकिन मेरे पास ये fan है इसमें आपको चार color option मिल जाएंगे आपको मैं एक बर fan दिखा देती हूँ बहुत ही छोटा सा एक fan है बिल्कुल बच्चों के toys की तरह है इसको use करना बहुत जादा easy and simple है इसके साथ आपको एक warranty card मिल जाएंगे एक visibility cable मिल जाएंगे इसको charge करने के लिए ये देखिए छोटा सा ये fan है इसको आप कहीं भी लेके जा सकते है carry करना बहुत easy है और इस button को press करके आपना speed control कर सकते है इसमें 3 speed option आपको मिल जाएंगे low, medium and high most probably summer season में आपको high speed में चाहिए आपना इस fan को हर जगा पे easily carry कर सकते है मेरे लिए ये fan बहुत useful है अगर आपको पसंद है तो आप भी purchase कर सकते है मैं description में link डाल दूँगी तो friends आज किस video को मैं ही paint करती हूँ hope you like this video stay happy and healthy see you again in the next video bye bye